महां गठबंदन जो है जिसका मजाक ыйडाया जाता था ऐसे लग रहा है कि जैसे वो बनता जा रहा है लेकिन चंदर बावनाइडव कहते हैं कि जो केसी ईयर का जो गठबंदन बन रहा है उसका समर्थन, मोदी जी यो तो इस आज्यान होए तो संभव नहीं है अब उनका तेलंगणा के प्रती जो द्वेश्भाव पड़ा हुआ है और अभी चुनाओं में तेलंगणा की जन्ती ने जिस प्रकार से उनका हाल बेहाल कर दिया है तो उनकी पीड़ा कहीं जलक्ती होगी तो उनका प्रॉब्लेम है मैं इस पूरी तरह अनभिज्य हूं दूसरा विशह है आखिर महागट बंदन महागट बंदन यह क्यों बन रहा है पांच साल हो गए महागट बंदन ने देश के सामाजी आर्थी विश्वन को ले करके कुछ सोचा हो कुछ कहा हो एक स्वर से कहा हो ऐसा हुआ है क्या नहीं बिनन बिननस पर निकलते हैं और आखिर करें हो लोग हो के हैं यह खुद क्यों बचाने के लिए मैदान में सहारा ढूंड रहे हैं एक दूसरी को आत पकड़ो बच जाएंगे तो यह खेल चल रहा है उनका इरादा एक मात्र मोधी है मोधी को यह करो मोधी को वो करो आप अ आप अखबार के दस पेज निकाल दीजिए दस अलग अलग गड़बंदन के साथ यह अलग अलग सवर में गालिया देते रहते हैं क्या करेंगे क्यों करेंगे देश के लिए क्या करेंगे यह तो गड़बंदन वाले खुद कहते हैं कि कोई आइडिलोजिकल यूनिटी नह ऑद्वोदी यह आप मानके चाल रहे हैं कि इस चुनाव को एक चैलेंज बानेंगे कि इनिबड़ी बद Mmm wonderfully देखिए भारत की जनता धारत Hm का ने तरह भारत की जनता के साथ कौन है भारत की जंता गिश्रेशे के खिलाब कई है ये चुनाव का मांधन बने वाला है देस की जंता जानती है कि यह पहले कि 시간 ठाना पी जो राजव में बैठे थे वह राजजों को लूटते थे जो सैंटरं में बैठे दिखटी हो रही है उसके साथ जूड़ना है और इसलिए जनता वर्शीज गठवंदन होने वाला है मोदी तो जनता जनादन के प्रेम और आशिवाद का प्रतिक्या और कुछ नहीं है तो बहुत हमबल हो रहे हैं इस मामले में क्योंकि राजनेतिक विशेशा के तो कह रहे है जहां पर मुदी एक तरफ और राहुल गांदी एक तरफ आप क्या कहेंगे मानेंगे मैं सपस्ट मानता हूँ कि इस बार का चुनाव देश की जनता के आशा अकांशा है उसको बढ़ारेगा कौन वो जनता तय करेगी उसको नहीं बढ़ाएगा रुकावट परदा करेगा सतर साल का अनुभव क्या है वो भी जनता तय करेगी जनता ही इस बार निर्णाय है